दोस्तों, आज हम बात करेंगे आप किसी भी iphone को एक्टिवेट कैसे करें। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर सिम डालना होता है। किसी भी कंपनी का आप इसके अंदर सिम डाल सकते हैं। अभी मैं इसके अंदर एयरटेल का सिम डाल के आपको दिखाऊंगा। तो ये एयरटेल का सिम अभी इसके अंदर हम डाल लेते हैं। डालने के बाद में आपको इसको क्लोज कर देना होता है इस जगह पे। तो यहाँ से हम इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज के बाद में आपको स्क्रीन पर इस तरीके से लिखा मिलेगा। उसके बाद में आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है इस जगह पे। कंट्री सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे। कंट्री सेलेक्ट करने के बाद में आपके सामने एक ऑप्शन खुल के आएगा, सेटअप मैनुअली, क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में मोबाइल डेटा के कनेक्शन के साथ आप जाएंगे, चाहे तो आप वाईफाई के साथ भी जा सकते हैं। अगर आप वाईफाई आपके पास में अवेलेबल है तो वाईफाई आप यूज कर सकते हैं, बट अभी हम मोबाइल डेटा के साथ में इसमें कंटिन्यू करेंगे। लगभग आपको 20 सेकंड का यहाँ पे वेट करना होता है। 20 सेकंड के बाद में इस तरीके से ऑप्शन आएगा, कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे टच आईडी को हम बाद में सेटअप करेंगे। डोंट यूज पे क्लिक करना है इस जगह आपको। यहाँ पे एक पासकोड का आपका एक ऑप्शन आएगा, पासकोड आप क्रिएट कर लेंगे। कोई भी पासकोड आप बना सकते हैं। दोबारा से इस जगह आप पासकोड को डालेंगे, ये देखिएगा, और आपका ये कंटिन्यू हो जाएगा इस जगह से। अगर आपके पास में बैकअप है तो बैकअप ले सकते हैं iphone से या एंड्रॉयड फ़ोन से, बट अभी हम बैकअप नहीं लेंगे। तो इस जगह आपको क्लिक करना होता है। उसके बाद में अगर आपके पास apple id है तो apple id डाल सकते हैं, नहीं है तो आपके पास में एक ऑप्शन है, इस जगह पे आपको क्लिक करना होता है। आपके अगर apple id का पासवर्ड बदलना है या क्रिएट करना है तो कर सकते हैं। हम सेटअप लेटर कर रहे हैं अभी इसको, तो ये चीज़ हम बाद में बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। ये टर्म एंड कंडीशन आप पढ़ सकते हैं, चाहें तो अपनी मेल पे भी भेज सकते हैं। एग्री करेंगे यहाँ से। एग्री के बाद में यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। ये चीज़ हम बाद में इसमें सेटअप कर लेंगे सब चीज़ें। डोंट पे कर दीजिएगा क्लिक यहाँ पे आप, इसको भी बाद में कर लेंगे हम अभी। तो स्क्रीन टाइम हम अपना बाद में करेंगे सारी चीज़ें। ये सब जो भी सेटिंग है हम बाद में आराम से कर सकते हैं। कंटिन्यू करेंगे यहाँ से, इस पर भी कंटिन्यू करना है। ये आपका फ़ोन अभी स्टार्ट हो चुका है। सब चीज़ नॉर्मली है, आप पढ़ सकते हैं, सारा सब कुछ आपके सामने लिखा होगा। ये ऐप अभी यहाँ पे अपलोड हो रहा है। कुछ ऐप ऐसी होती हैं जो अपलोड नहीं होती हैं फ़ोन के अंदर, तो उनको थोड़ा सा वेट करेंगे तो ऑटोमेटिकली अपलोड हो जाएंगे इस जगह पे। ये देख सकते हैं सारी ऐप अभी चल रही हैं अपलोडिंग पे, तो उसमें आपको कुछ करना नहीं होता है, वो सारा सब कुछ अपने आप सेटअप हो जाता है फ़ोन का। ये आप देख सकते हैं कि करके ये अपलोड होती जा रही हैं। कुछ फ़ोनों में ऑटोमेटिकली अपलोड होती हैं, कुछों में ये करनी पड़ती हैं। ये देख सकते हैं सारी चीज़ें। फ़ोटो पे जाएंगे, कंटिन्यू कर देना है इस जगह पे आपको। सारा सब कुछ हमारा सेटअप हो चुका है, बिल्कुल एकदम न्यू iphone की तरह। एक बार इसका हम अबाउट चेक करा देता हूँ मैं आपको। जनरल में जाना है, अबाउट में जाना है। ये देख सकते हैं आप अपना सारा सेटिंग वगैरह, इसमें कौन सा फ़ोन हम यूज कर रहे हैं, I am I number वगैरह सब पढ़ सकते हैं आप इसमें। तो अभी हमारा फ़ोन चालू हो चुका है, आप सारा सब कुछ इसमें देख सकते हैं। प्रॉपर वर्किंग में है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा है फ़ोन को चलाने में। स्पीड आप फ़ोन का देख सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा आपको मिल रहा है। अगर आपने कोई भी iphone लिया है तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन को स्टार्ट कर सकते हैं। कोई भी आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं होगी, नॉर्मली सेटअप हो जाएगा। ये देखिएगा, टच आईडी हम इस जगह से बना लेंगे, बाद में उसको हम सेटअप कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको मेरी video पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching my video.